हेलो फ्रेंड्स, sociology के super MCQ series number thirty four में आपका स्वागत है। ये MCQs UGC NET JRF, assistant professor, PGT, GDC, D triple S B, UPSC एवं अन्य समाजशास्त्र संबंधी परीक्षाओं के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स, आप सभी को स्वतंत्रता दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएँ और स्वतंत्रता दिवस को खूब इंजॉय कीजिए, क्योंकि ये जो स्वतंत्रता दिवस है इसको लाने के लिए बहुतों ने अपने प्राणों के बलिदान को दिया हुआ है, आप जानते ही हैं। ठीक है, उनके समय में तो ये सब सपना सा होता था कि कभी देश आज़ाद भी होगा, और हमारे पूर्वजों ने ये सभी चीज़ों को झेला हुआ है। ठीक है, तो हमको बहुत ही इंजॉय के साथ सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट हमारा जो फेस्टिवल है वो हमारा इंडिपेंडेंस डे ही होना चाहिए। ओके, तो खूब इंजॉय कीजिए और अच्छे से स्वतंत्रता दिवस को मनाइए। ओके, तो एमसीक्यू शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, आरोपित प्रतिष्ठा से तात्पर्य है समाज में वह स्थिति जिसके मूल में होता है, क्या होता है? यानी आरोपित प्रतिष्ठा का मतलब क्या होता है? देखिए, आरोपित प्रतिष्ठा जो होती है यानी जो हमको जन्म से प्राप्त हुई है, यानी उसको पाने के लिए हमको कोई परिश्रम करने की ज़रूरत नहीं पड़ी, ना ही हमको कोई कार्य करना पड़ा, हमने जन्म ले लिया और हमने उस प्रतिष्ठा को धारण कर लिया। ठीक है, जैसे मान लीजिए राजा का बेटा हुआ तो क्या होगा, उसको कोई परिश्रम करने की ज़रूरत नहीं होगी, पैदा होते ही उसको राजकुमार कह के लोग बुलाने लगेंगे। ठीक है, तो उसको सम्मान मिला। उसी तरह से जो ऊंची जाति में जन्म लेता है कोई व्यक्ति, ऊंची जाति में जन्म लेने के कारण उसको क्या होता है, जाति का सम्मान उसको मिल जाता है। ठीक है, यानी कोई व्यक्ति कितना भी गरीब हो, यदि वो ब्राह्मण परिवार में होता है या फिर और भी सवर्ण जातियाँ जो है उसमें उसका जन्म होता है, तो उसको शुरू से ही अपने आप सम्मान मिलने लगता है, उसको अर्जित परिस्थिति की ज़रूरत नहीं पड़ती है शुरू शुरू में। ठीक है, तो आरोपित प्रतिष्ठा का तात्पर्य है कि जो ऊंची जाति में जन्म लेते हैं उसके कारण जो सम्मान मिलता है। ठीक है, जन्म से जो सम्मान होता है। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर टू है, जब सामाजिक परिस्थिति का निर्धारण जन्म और अनुवांशिकता के आधार पर होता है तो उस प्रक्रिया को किस नाम से जाना जाता है? ठीक है, यानी जब सामाजिक परिस्थिति का मुख्य निर्धारक जो होता है वो जन्म होता है और वंश होता है, तो उस प्रक्रिया को हम क्या कहेंगे? तो उसको हम बंद स्तरीकरण कहेंगे। ठीक है, यानी जब व्यक्ति का जो स्थिति होती है, परिस्थिति उसको जो समाज में मिलती है, जो सम्मान मिलता है, जो पद मिलता है, उसका निर्धारक जो है वो क्या होता है, जन्म और अनुवांशिकता, तो वो बंद स्तरीकरण होता है। ठीक है, बाकी खुला स्तरीकरण इसमें तो अर्जित परिस्थिति का महत्व होता है। वर्ण स्तरीकरण इसमें आप जानते हैं चार वर्ण है, ये भी खुला हुआ है, यानी कोई भी व्यक्ति अपने गुणों में परिवर्तन करके दूसरे वर्ण को धारण कर सकता है। वर्ग स्तरीकरण ये भी खुला है, लेकिन बंद जो होता है ये जन्म पर आधारित होता है। ठीक है, इसमें व्यक्ति चेंज नहीं कर सकता कि आज हम इस जन्म इस जाति में जन्मे हैं तो हम दूसरी जाति में चेंज हो जाएं योग्यता के आधार पर। कितनी भी योग्यता भरी हो, लेकिन आपने निम्न जाति में जन्म लिया है तो क्या होगा, आपको सम्मान नहीं मिलेगा। ठीक है, फिर देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री है, किसने कहा कि सामाजिक स्तरीकरण को उच्चतर और निम्नतर सामाजिक इकाइयों में समाज का विभाजन है? किसने कहा है? तो ये परिभाषा है कि स्तरीकरण उच्चतर और निम्नतर सामाजिक इकाइयों में समाज का विभाजन है। तो ये देखिए रेमंड मूर ने कहा है, ठीक है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट डिफिनीशन है ये और आपको याद रखना चाहिए। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर फोर है, सामाजिक स्तरीकरण एक सृजनात्मक आवश्यकता है, ये किसने कहा है? ठीक है, तो ये एक कोटेशन है और मोस्ट इंपॉर्टेंट कोटेशन है। ये देखिए किंग्सले डेविस का कथन है, ठीक है। तो किंग्सले डेविस ने बोला है कि सामाजिक स्तरीकरण समाज की एक सृजनात्मक आवश्यकता है, यानी समाज के विकास के लिए सामाजिक स्तरीकरण बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। और वहीं पर यदि मार्क्स की बात की जाए तो मार्क्स क्या कहेंगे कि सामाजिक स्तरीकरण समाज के लिए खतरा है। च्यूमिन ने भी खतरा माना है, ठीक है। उन्होंने कहा है कि सामाजिक स्तरीकरण जो है वो एक पक्षीय व्यवस्था है और उच्च जाति द्वारा निर्मित है और उच्च वर्ग के लोगों द्वारा ऐसे नियम बनाए गए हैं ताकि उनके ही बच्चे पीढ़ी दर पीढ़ी क्या करें, स्तरीकरण में ऊंचा स्थान प्राप्त करें, इसलिए ये अच्छा नहीं है, ठीक है, ये शोषणकारी है। लेकिन किंग्सले डेविस इसको क्या मानते हैं, ये एक अच्छी व्यवस्था है और समाज में विकास लाने के लिए है, ठीक है। फिर देखिए भारतीय सामाजिक व्यवस्था में जन्म पर आधारित स्तरीकरण का रूप देखने को मिलता है, तो किसमें मिलता है? वर्ग व्यवस्था में नहीं मिलता, आश्रम व्यवस्था में भी इसमें ये आयु के आधार पर भेदभाव है, ठीक है, जन्म के आधार पर नहीं है। संयुक्त परिवार जो है ये भी ये वंश के आधार पर है, लेकिन जन्म के आधार पर ये भी नहीं है। इसमें जन्म के अलावा और भी जो संबंध होते हैं, विवाह संबंध, उसको भी महत्व दिया जाता है। तो यहाँ पर जाति व्यवस्था हो जाएगी, ठीक है। जाति व्यवस्था में क्या होता है कि जन्म लेने वाला व्यक्ति, यदि कोई व्यक्ति कुम्हार के यहाँ जन्म लिया है तो वो मिट्टी के बर्तन बनाएगा ही बनाएगा, ठीक है, चाहे उसके अंदर कितनी भी बुद्धिमत्ता भरी हो, लेकिन वो वही कार्य करेगा। उसी तरह से यदि कोई उच्च जाति में जन्मा है तो वो ज़्यादा सम्मान प्राप्त करेगा, निम्न जाति में जन्मा है तो कम सम्मान प्राप्त करेगा, ठीक है। तो जन्म पर आधारित स्तरीकरण किसमें देखने को मिलता है? जाति व्यवस्था में। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स है, यदि कोई शल्य चिकित्सक अपने मरीज के शत्रु के उकसाने पर मरीज के पेट में कैंची छोड़ देता है तो वह किस प्रकार का अपराध कहलाएगा? यानी कोई व्यक्ति अपने व्यवसाय के आधार पर अपराध करता है, व्यवसाय का लाभ उठाते हुए अपराध करता है, तो उस अपराध को हम क्या कहेंगे? श्वेतवसन अपराध कहेंगे, ठीक है। यहाँ पर देखिए कुछ बच्चे कंफ्यूज हो जाएंगे, वो चिकित्सा अपराध लगा देंगे, ठीक है, जबकि ये है श्वेतवसन अपराध। तो याद रखिएगा इसमें क्या होगा, श्वेतवसन अपराध, ठीक है। इस तरह से क्वेश्चन कई बार आ चुके हैं, तो याद रखिएगा आप इसको। फिर देखिए किसने मादक द्रव्य व्यसन के परिप्रेक्ष्य में सामाजिक अधिगम के सिद्धांत का प्रतिपादन किया? तो किसने किया था? बर्गेस ने किया था, ठीक है। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर एट है, जेंडर एंड सोसाइटी पुस्तक किसकी है? तो किसकी है जेंडर एंड सोसाइटी? अन ओकले, ठीक है। तो मैंने लिंग से संबंधित एक चैप्टर बनाया हुआ है और उसमें आप देख लीजिएगा उसको, वीडियो को। उसमें मैंने बताया कि जो लिंग से संबंधित सिद्धांत है वो दो खेमों में बटे हुए समाजशास्त्रियों ने दिए हैं। एक समाजशास्त्री खेमा जो है वो मानता है कि जैविकी जो अंतर होता है स्त्री और पुरुष में, उसी के आधार पर ही क्या हुआ है, स्तरीकरण हुआ है, यानी स्त्री में ऐसे गुण है ही नहीं कि वो स्तरीकरण में ऊंचा स्थान प्राप्त कर ले, ठीक है।
और जो दूसरे खेमे के जो समाजशास्त्री हैं, ठीक है, वो क्या मानते हैं? समाज को जिम्मेदार मानते हैं। वो कहते हैं कि समाज ने स्त्री को निम्न किया हुआ है, स्त्री में वास्तव में ऐसा कोई गुण नहीं है कि उसको पुरुष से नीचे रहना चाहिए, ठीक है। समाज ने बताया है उसको कि तुमको ऐसा नहीं करना है और ऐसा करना है, तो सोसाइटी ने ही स्त्री को क्या किया है, पिछड़ापन उसका बनाया हुआ है। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन है, स्त्री स्त्री है, पुरुष पुरुष है, यह विचारधारा किस प्रकार की विचारधारा है? तो ये देखिए अतिवादी विचारधारा है, ठीक है, क्रांतिकारी विचारधारा भी इसको हम कह सकते हैं। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर टेन है, जब एक चर के मूल्य में वृद्धि होती है तो दूसरे चर के मूल्य में भी वृद्धि होती है, तो इसको हम क्या कहेंगे, किस प्रकार का संबंध है? आप समझ sociology में जानते ही होंगे कि चरों के बीच में संबंध होते हैं, ठीक है, यानी शिक्षा का बेरोजगारी से क्या संबंध है, ठीक है, शिक्षा का स्त्री पुरुष से क्या संबंध है। तो ये जो चर होते हैं समाजशास्त्र में जो तथ्य होते हैं, इनके बीच में जो रिलेशन होता है इसको नापने के लिए हम कुछ मेजरमेंट का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो उसी में है ये कि जब एक चर के मूल्य में वृद्धि होती है और उससे प्रभावित होकर उससे जुड़ा हुआ जो चर है वो भी यदि उसके भी मूल्य में वृद्धि होने लगती है तो ये संबंध कैसा संबंध होगा, ठीक है, ये कैसा संबंध होगा, ये सकारात्मक संबंध होगा, ठीक है। और सकारात्मक संबंध क्यों होगा? क्योंकि एक एक के गुण में जब वृद्धि हो रही है तो दूसरा भी वृद्धि कर रहा है, ठीक है, उससे सकारात्मक रूप से प्रभावित कर रहा है। और जब एक के वृद्धि न होने पर दूसरे में भी वृद्धि नहीं होती, ठीक है, तो उसको हम नकारात्मक कहेंगे, ठीक है। शून्य में क्या होता है? शून्य में कोई अंतर नहीं होता है, दोनों में कोई संबंध ही नहीं होता। तो इस तरह से ये क्वेश्चन आपका रेडी है, ओके। ओके फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों में ताकि उनको भी इसका लाभ मिले। और यदि चैनल पे पहली बार आए हैं तो एक बार प्लेलिस्ट ज़रूर चेक करें, ओके। और सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, और सब्सक्राइब कर लिया है तो बेल आइकन दबा दीजिए ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपके पास पहुँच जाए और कोई भी लेक्चर आप मिस ना करें, क्योंकि लेक्चर मिस करेंगे तो क्वेश्चन मिस होंगे, ओके। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।